Hello everyone, true IAS and PCS में दोस्तों आप सभी का स्वागत है। हम लोग सी ग्रास के बारे में पढ़ रहे थे और एक कंसेप्ट हमारा बाकी रह गया श्रेय, है ना, कि थ्रेट्स जो सी ग्रास फेस करते हैं। कुणाल, सी ग्रास के बारे में कल सबको समझ में आ गया था क्या होती है, कैसे होती है, वहां कौन सा एनिमल मिलता है, ड्यूगोंग, ठीक है। और क्या अगर मैं आपसे एक स्टेटमेंट जानना चाहूं मयूर, क्या ड्यूगोंग हमें ईशा पूरी इंडिया के कोस्ट पे मिलता है क्या, बिल्कुल बॉम्बे से लेकर बे ऑफ बंगाल, वेस्ट बंगाल तक? नहीं, लिमि-, लिमिटेड जगह पर मिलता है, लिमिटेड जगह पर, है ना। ओके, क्या ड्यूगोंग हिमालयन रिवर्स में पाया जाता है क्या? बिल्कुल नहीं। कहां से पाया जाएगा यार, जब कोस्ट अ-, अलग है, हिमालयन रिवर्स अलग है ना, कहां पाया जाएगा, है ना, ये चीज है। इनलैंड पे मिलता है क्या, मतलब हिंदुस्तान की जितनी भी धरती का पार्ट है उस पे मिलता है क्या? नहीं, ठीक है। Threats faced by sea grass, natural disturbances such as grazing, storms और डेसिकेशन। अभी बताता हूं डेसिकेशन का मतलब, लेकिन मुझे एक बात बताओ, ये सी ग्रास तो श्रेया समुद्र के अंदर होती है, तो ये ग्रेजिंग कैसे, यहां कौन चरने जा रहा है? आशमा से तो कल हमने ये वाली बात करी थी ना कि यहां पर पेड़ पौधे लगा कर आओ, वो च-, वो तोड़ के थोड़ी ना ला रही है, चरने थोड़ी ना जा रही है, तो ये चरने कौन जा रहा है अंदर? तो ग्रेजिंग किस बात की यार, समुद्र के जे-, देखो कुणाल, जो ऊपर है गाय भैंस भेड़ बकरियां लैंड पे, तो वो ग्रेजिंग करते हैं, मतलब चरने जाते हैं। ग्रेजिंग का मतलब यही होता है, चा-, चारा चरना, घास चरना। तो ये समुद्र के अंदर सी ग्रास की ग्रेजिंग कैसे भाई, ये, ये कैसे हो सकता है पॉसिबल? देखिए जरा एक बार को इसको, हम लोग सी ग्रास को लगाते हैं ये। अब बताओ कौन कर रहा है ग्रेजिंग यहाँ पर? हाँ तो बोला क्यों नहीं यार, ड्यूगोंग यही खा रहा है, ठीक है, सी काउ। और इसके अलावा कुछ अदर एनिमल्स भी तो होते होंगे जो कभी कभार फीड करते होंगे इन सी ग्रासेस पे। हम तो क्योंकि सी हॉर्स भी होता है, हाँ एक, एक सेकेंड, हम तो क्योंकि ड्यूगोंग के कंटेक्स्ट में बढ़ रहे हैं तो इस वजह से प्रदन्या हम लोग ये मान रहे हैं कि सी ग्रास यहाँ से लुप्त हो जाती है, गायब हो जाती है, खत्म हो जाती है। और भी तो मरीन एनिमल्स होते होंगे जो उस पर फीड करते होंगे। लेकिन अब एक बात बताओ, हम लोग तो एक फिर चक्रव्यूह में फंस गए ना अपनी डिस्कशन में ईशा। ड्यूगोंग जो है या जो मरीन एनिमल्स हैं वो तो खाएंगे सी ग्रास को। अब भाई सी ग्रास लिमिटेड है तो हम क्या करें, उनका तो खाना ही वही है ना, वो तो वेजिटेरियन है, है ना। दूसरा है स्टॉर्म्स, और कल हमने स्टॉर्म्स किस कंटेक्स्ट में पढ़ा था? वेव्स या फिर वो याद है करंट्स, इसकी वजह से एकदम से समुद्र के अंदर प्रदन्या मयूर एकदम से करंट अगर आएगा ना, ओशन करंट, तो उसकी वजह से यहां उथल पुथल होगी। एंड मयूर खुद इसको देख लो, ये क्या बहुत ज्यादा डीप रूटेड श्रेय अटैच दिख रहे हैं क्या ये मिट्टी से? एक बड़ा सा झोंका इनको हिला नहीं सकता। ड्यूगोंग की, ड्यूगोंग का मुंह ही देख लो, यही तोड़ तोड़ के आराम से कितने आराम से खा सक, खा, खा पा रहा है ये, है ना। पूरी जान लगा के तो नहीं उखाड़ रहा ना, ऊपर ऊपर से तो खा रहा है ये, इसका मतलब आराम से उखड़ रहे हैं, इसका मतलब वो। और मिट्टी देख लो ना, जब ये खा रहा है तो आसपास ये मिट्टी उड़ नहीं रही है हल्की हल्की, देखो जहां जहां ये कदम रख रहा है, ठीक है। उसके बाद एक वर्ड है आपके सामने, डेसिकेशन। क्या मतलब होता है इसका डेसिकेशन? देखो मॉइस्चर को रिमूव करना किसी भी चीज से, उसको डेसिकेशन कहते हैं। अब यहां पर मॉइस्चर को रिमूव करना मतलब क्या, यानी कि देखो समझो, हाँ सॉल्ट, लेकिन एक और बात समझो पहले, अपने आप आंसर आ जाएगा, देखना आप लोगों के पास सभी आ जाएगा। ये जो सी ग्रास है, सबसे पहले मुझे आप लोग ये बताओ, ये डीप वाटर्स में मिलेंगे या शैलो वाटर में? शैलो। आजकल ऐसी कौन सी ग्लोबल लेवल पे प्रक्रिया होने लगी है जिसकी वजह से जो पानी है और जो कोस्ट है, कोस्टल रीजन से पानी कम होने लगा और कोस्ट लाइन ज्यादा दिखने लगी है, ग्लोबल वार्मिंग। अब अगर ये जो सी ग्रासेस है <clears throat> वहां पर ग्रेजिंग भी हो रही है, वेव्स और करंट जो है वो स्टॉर्म्स का काम जो है वो भी हो रहा है, प्लस आराम से ज्यादा गर्मी की वजह से या पानी में डिस्टर्बेंसेस की वजह से क्या डेसिकेशन नहीं हो सकता क्या? उसका बताना जरा। सूख नहीं जाएंगे अगर मतलब मान लो पानी का लेवल कम अगर हो गया और वो जो सी शोर है उसके किनारे ये लोकेटेड है सी ग्रास, सूख नहीं जाएगी बिना पानी के, बताना जरा। या बार बार अगर जो पानी है वो कोस्ट लाइन से यहां पर आया, फिर कोस्ट लाइन दिखने लग गई, फिर जो पानी है वो रिवर्ट बैक कर रहा है, फिर कोस्ट लाइन यहां तक दिखने लग गई, तो ऐसे करते करते जो सी ग्रासेस है वो भी तो विजिबल होने लग जाएंगी, बताओ। और अब देखो उसको डेसिकेशन का मतलब, यहां पर एक पर्टिकुलर टाइम पर कुछ ना कुछ प्लांट्स वगैरह तो होंगे ना, मॉइस्चर खत्म हो गया अगर यहां का, तभी तो ये जो जमीन है ये बंजर भूमि बन गई और यहां पर सारे के सारे जो प्लांट्स है वो गायब हो गए। शो कर रहा है ना ये डेसिकेशन के कंसेप्ट को।
समझ में आया? तो it is basically a state of extreme dryness. तो ऐसा मत समझना जब वो पानी के अंदर ही तो वो ड्राई कैसे हो जाएँगे। एंड एक चीज और, जैसे ईशा अभी जो आपने बोला ना कि, आ, उसकी वजह से सॉल्ट कंटेंट की वजह से, तो एक्चुअली क्या है ईशा, सी ग्रासेस फाउंड ही करी जाती हैं सॉल्टी और ब्रैकिश वाटर में, तो ये रीजन नहीं हो सकता। ओके, इसलिए मैंने आपसे बोला था कि मैंने कहा एक मिनट रुक जाओ फिर बताता हूँ आके। तो डेसिकेशन इसलिए दिखाना चाहता था मैं आपको। उसके बाद ह्यूमन डिस्टर्बेंसेस, इंसान किसी कांड में शामिल ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। इंसानों की वजह से एक प्रोसेस होता है यूट्रोफिकेशन, और जो कि एसोसिएटेड होता है एक फिनोमेना के साथ, अभी पढ़ते हैं इसको नीचे, एल्गल ब्लूम। दूसरा मैकेनिकल डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटेट, यानी कि सी शोर में कुछ, आ, आ, कुछ प्रोजेक्ट्स करना, जैसे श्रेया आप लोग करते हो ऑन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट्स, पेट्रोलियम वगैरह को एक्सट्रैक्ट करना, कुछ भी करना, उसकी वजह से भी हो सकता है, ठीक है। एंड ओवर फिशिंग, ओवर फिशिंग का मतलब ये होता है, आप कहोगे ये ओवर फिशिंग की वजह से कैसे? अच्छा, मैकेनिकल डिस्ट्रक्शन ऑफ हैबिटेट समझ में आया? मशीन्स वगैरह जो ट्रॉलर्स हैं ना, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट कनेक्टेड ही है, क्योंकि बड़े-बड़े जो ट्रॉलर्स होंगे वो एक बड़ी सी प्रदन्या लोहे की जाली जो है वो नीचे तक भेजेंगे, और उसमें हो सकता है कि ये जो सी ग्रास है ये भी उसमें अटैच हुई चली है, लाइक दिस। इसको बना देते हैं एक बार के लिए, इमेजिन कर लो बस,
पागल है भाई पागल। एक ही जैसी बॉडी है
इसके अंदर ये सी ग्रास जो है वो चली आए साथ में, दिख रहा है प्रॉपर? इस, इस वजह से ये सब पॉसिबल हो सकता है। ये सिर्फ ये जो दो, दो टॉपिक है ना, ये जो दो लाइनें लिखी हुई हैं, ये आपकी बस क्यूरियोसिटी, आपकी इमेजिनेशन और practical aspect and logical aspect के ऊपर आप इसको आंसर कर सकते हो कि सी ग्रास के थ्रेट्स क्या हैं। हाँ, बस ये वर्ड यूनिक हो सकता है, इसलिए मैंने आपको प्रॉपर मीनिंग के साथ इसको गूगल क्रोम से दिखाया, डेसिकेशन, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में अगर आपको इसका डिक्शनरी मीनिंग नहीं पता ना तो आप सोचते रह जाओगे कि डेसिकेशन का मतलब क्या है। एंड इस वर्ड का बगल में जो हिंदी वाले क्वेश्चंस दे रखे होते हैं उसमें भी मतलब देखोगे तो और खतरनाक होगी हिंदी, तो फिर उसकी कन्वर्ट करते हुए ऐसा होता है ना प्रदन्या, हम UPSC में अगर कुछ पता लगाने की कोशिश करें कि हिंदी में देख लेते हैं इसका मीनिंग, वो तो और वाहियात होता है। ये वाली बातें समझ में आई? पहले मुझे बताओ जो threats which are faced by sea grasses, हम्म, अच्छे से हाँ, अब इसके बारे में बताता हूँ। यूट्रोफिकेशन, कभी कभार क्या होता है, पानी के अंदर ना न्यूट्रिएंट कंटेंट ज्यादा पहुंच जाता है, लाइक नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस। अब ये बहुत सारे, एक बार के लिए आप सी ग्रास को हटा दो अपने दिमाग से, सिर्फ सी ग्रासेस के लिए नहीं, बहुत सारी जगह पर, जैसे कुणाल हमारे यहाँ ग्वालियर में जो लेक थी वो गौरी की नदी, उधर ये चीज हो गई थी। अब वहां पर कोई सी ग्रासेस, सी ग्रासेस का कंसेप्ट तो था नहीं, लेकिन फिशेस जो थी मर गई थी। कुणाल से पूछो प्रधन्या, पता है एल्गल ब्लूम जब हुआ था उधर एक, मतलब क्या है कि एक ना पूरी की पूरी ऐसी लेक है हमारे उधर, इधर ना बहुत पवित्र मंदिर बन रखे हैं बहुत सारे लाइन से, एंड सेमी सर्कल में आपको पूरा का पूरा लेक का व्यू दिखता है। एक रात को पता नहीं क्या हुआ, सुबह सारी मछलियां इतनी तादाद में, लाखों करोड़ों तादाद में वहां पर क्या कहते हैं उभर कर फ्लोट करते हुए मरी हुई पाई गई। कम से कम कुणाल आई थिंक पूरे दिन में 30 से 35 ट्रक निकले थे ना उनको भर भर के उनकी डेड बॉडीज को लेकर जाकर, जितनी छोटी बड़ी मछलियां जितनी भी थी, बार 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 बार, है ना, इतनी मछलियां थी। अब इमेजिन करके देखो जरा, मतलब हम लोग जब ब्रेड का पैकेट वहां पर क्या है कि उधर मंदिर के पास एक कुछ ब्रेड वाले बैठते हैं कि मतलब फिशेस को फीड करवाने के लिए, तो ब्रेड का पैकेट 10-15 रुपए का हम लोग लेते थे, तो जैसे ही कुणाल हम लोग डालते थे एक सेकंड भी नहीं लगता था ना उस ब्रेड को गायब होने में, इतनी मछलियां थी उसके अंदर, है ना। तो अब क्या है उधर ना कभी भी किसी पानी के अंदर, जैसा मैं आपको गौरी की नदी या फिर जो इस लेक का जो कि मैंने आपने सामने देखा ये वाला सिनेरियो, इसके कंटेक्स्ट से मैं बता रहा हूँ, तो आप इमेजिन कर सकते हो ताकि आपको भी ये पता, पता लगने लग जाए। तो एक्सेसिव इनपुट ऑफ न्यूट्रिएंट्स, जब पानी में हद से ज्यादा तादाद में न्यूट्रिएंट्स पहुंच जाते हैं लाइक नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, तो ये कभी कभार, अब सी ग्रासेस के कंटेक्स्ट में हम लोग पढ़ते हैं, ये टॉक्सिक होती है सी ग्रासेस के लिए। अब एक बात बताता हूं ईशा, क्या मैं ये कह सकता हूं अगर किसी पानी के अंदर नाइट्रोजन और फॉस्फोरस का कंटेंट हाई मात्रा के अंदर पहुंच जाए, सी ग्रासेस का टॉक्सिक होना यानी कि इनका डेसिकेशन इसकी वजह से भी हो सकता है, इसकी वजह से भी ये सूख सकते हैं, बताओ। हाँ ठीक है, इसलिए मैं वहां पर क्लियरली डेसिकेशन का मतलब समझाना नहीं चाह रहा था, क्योंकि नमक वाली बात तो देखो ईशा हमारी डिस्कशन से निकल ही गई, इस नमक कुछ नहीं कर सकता इसका, क्योंकि होते ही ये नमकीले पानी के अंदर है, है ना, ये चीज है। This is toxic to sea grass. अब देखो क्या होता है, एक्सेसिव न्यूट्रिएंट, जब न्यूट्रिएंट हाई मात्रा के अंदर डाला जा रहा है तो श्रेया ये तो अच्छी बात नहीं है, जरा अच्छी बात है ना अगर न्यूट्रिएंट पानी के अंदर आ रहे हैं तो, लेकिन जो चीज किसी एक पर्सन की ग्रोथ के लिए अच्छी होती है जरूरी नहीं वो दूसरे के लिए भी अच्छी हो, है ना। दूध और दही अगर कुछ गिने चुने लोगों को ईशा पसंद आ रहा है तो जरूरी नहीं वो सबको सूट करे।
या सब लोग उसको पचा पाएं, डाइजेस्ट कर पाएं, है ना। अब एक्सेसिव न्यूट्रिएंट की वजह से बॉडी बिल्डिंग का काम हो जाता है दो तीन चीजों का। किसका? एपीफाइटिक प्लांट्स का, free floating macro and micro algae का। इनकी तो अच्छी खासी बॉडी बिल्डिंग हो जाती है इन एक्सेसिव न्यूट्रिएंट की वजह से, इनकी बॉडी तो बहुत तगड़ी बन जाती है जिम वाली। लेकिन इसकी वजह से होता क्या है, ये जो हमने ऊपर पढ़ा ना macro algae, free floating macro, macro algae, इनके लिए टर्म यूज करी जाती है न्यूसेंस स्पीशीज। ये क्या करते हैं, ये एक थिक अनअटैच मैट्स या एपीफाइट फॉर्म कर लेते हैं सी ग्रासेस के ऊपर। कुल मिलाकर आप ऐसा समझ जाओ, एक प्रकार का जाल बिछा लेते हैं इसके ऊपर। जैसे मैंने इसलिए यहां पर ये वर्ड लिखा था श्रेया, बॉडी बिल्डिंग प्रदन्या। ये जब ताकतवर हुए तो इनको सप्रेस करना स्टार्ट कर देते हैं, इनके एरिया में इन्वेड करना स्टार्ट कर देते हैं। तो जैसे किसी की प्रॉपर्टी पे मुझे कब्जा करना है, मैंने वहां पर दीवार बनाना स्टार्ट कर दी, मान लो, काइंड ऑफ। अब समझ में आया श्रेया? हाँ, मतलब, मतलब
एपिफाइट्स हमने पढ़ा था ना।
नहीं नहीं नहीं, ये हार्मफुल नहीं है। सब आप समझो, अभी यहां पर किसी की हार्म की तो बात तो हो ही नहीं रही है। हार्मफुल कहां लिखा हुआ है कि हार्मफुल है, बताओ ये इस लाइन में कहां लिखा हुआ है हार्मफुल है? हम तो सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि अभी इनकी बॉडी बन रही है। हाँ, ये अब सी ग्रासेस को डोमिनेट करेंगे। पड़ोस में दो लोग एक जैसी फाइनेंशियल स्थिति के लोग थे शुरू से, उनका परिवार, एक परिवार ज्यादा अमीर हो गया, अब वो पड़ोसी के घर को कब्जा करने के लिए सोच रहा है कि अब वो ना मनी पावर यूज कर सकते ना मसल पावर यूज कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास दोनों है तो इनके घर पे कब्जा कर लो। अब कब्जा करने के लिए उन्होंने दीवार खड़ी कर दी और इस दीवार को कहते हैं अनअटैच मैट्स या फिर एपीफाइट जो होते हैं, ये मैक्रो एल्गे ये फॉर्म कर लेते हैं ओवर सी ग्रासेस। अब एक बार के लिए इस कंफ्यूजन को मिटाने के लिए हमें ये जानना पड़ेगा फिर से एक बारी, एपीफाइट्स ये वाले प्लांट है। It is an organism that grows on the surface of a plant, और उससे वो अपना मॉइस्चर और न्यूट्रिएंट डिराइव करता है उसके इर्द गिर्द एक्यूमुलेट करके, लेकिन सिर्फ फिजिकल सपोर्ट के लिए, है ना, सिर्फ फिजिकल सपोर्ट के लिए। बिल्कुल आपने सही बोला, ये वो तो होते नहीं है। और कौन सा रिलेशनशिप शेयर करते हैं प्रधन्या ये?
श्रेया, कैसा रिलेशनशिप होता है? कमेंसलिज्म। अब क्या है, यहां पर तो हमने इसको टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के अंदर देखा था, ये तब भी कोई हार्मफुल नहीं थे। हार्मफुल तो ये एक्वेटिक इकोसिस्टम के अंदर भी नहीं है, लेकिन होगा क्या, इनको एक्सेसिव न्यूट्रिएंट मिलने की वजह से, ध्यान से सुनना, एपीफाइट टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में जब हमने पढ़ा था, एपीफाइट गिनी चुनी मात्रा में होते हैं, लेकिन जो मेन प्लांट होता है वो काफी ज्यादा ब्रॉड एरिया में फैल रखा होता है श्रेया, राइट। लेकिन इन्हीं एपीफाइट को, जैसे क्या है कि यार ये ना किराएदार है, अभी इसके पास पावर नहीं है इतनी, है ना, लेकिन जब न्यूट्रिएंट्स एक्सेस में आ जाएंगे तो ये पूरी की पूरी ब्राउन वाली लकड़ी को, लकड़ी भी ढक जाएगी और सिर्फ इनका बोलबाला दिखेगा इस पूरे एरिया में। अभी ये चुप इस वजह से इनके पास ना मनी पावर है ना मसल पावर है, अभी न्यूट्रिएंट नहीं है अभी इनके पास कुछ भी, तो चुपचाप है। लेकिन जिस दिन इनका वक्त आएगा ना, ये पूरे एरिया को डोमिनेट कर डालेंगे, फिर ये अपना अच्छा नेचर ये पूरा का पूरा छोड़ देंगे। न्यूट्रिएंट फिर भी डिराइव नहीं करेंगे, लेकिन पूरे के पूरे एरिया में, क्योंकि इनकी ग्रोथ को तो इनको, इनकी ग्रोथ के लिए इनको तो फिजिकल सपोर्ट चाहिए किसी दूसरी चीज का। जब ये बहुत ज्यादा न्यूट्रिएंट कंज्यूम कर लेंगे तो इसको पूरे के पूरे फिजिकल सपोर्ट को एक सिंगल फिजिकल सपोर्ट का हिस्सा नहीं छोड़ेंगे। अब इसको इमेजिन कर लो सी ग्रास के कंटेक्स्ट में, ये देखो सपोर्ट के लिए ऊपर चिपके हुए थे अभी तक, लेकिन इतना न्यूट्रिशन मिल गया कि अब ये सी ग्रास छुपने लग गई है। अब ये सिर्फ एपीफाइट्स दिख रहे हैं ऊपर के ऊपर सारे के सारे, और ये दिख रहा है कि जिस तरीके से डोमिनेट कर रहे हैं ना, एक टाइम के बाद ये, ये ना प्रदन्या, इसको मान लो एपीफाइट है, ये रुई जैसा जो दिख रहा है, कॉटन जैसा जो दिख रहा है, एक टाइम के बाद इस पूरी जगह पर यही कॉटन ही कॉटन छाई होगी। मतलब समझ जाओ कि मतलब हम नॉर्मल एक्सप्लेनेशन के लिए इसको कॉटन कह रहे हैं। इस टाइम पर ये पूरा का पूरा एपीफाइट जो कॉटन जैसा स्ट्रक्चर दिख रहा है, सिर्फ यही छाया होगा, ये ग्रीन ग्रीन सब गायब हो जाएगा। इसके ऊपर पूरी बिल्कुल कैनो, हाँ, हालांकि वो टर्म हम यूज नहीं करते, मैं तभी बोल रहा हूँ कि ये ना समुद्र के अंदर ये वाली टर्म हम यूज नहीं करते हैं, ठीक है। कैनोपी नहीं, मतलब पूरे का पूरा इसको ढक लेगा। उसको कैनोपी की जगह वर्ड यूज करना चाहते हो ना, यही वो वर्ड है। कहाँ गया भाई ये अनअटैच्ड मैट्स और एपीफाइट्स, देख रहे हो ये अटैच नहीं है किसी चीज से, ये ऊपर ही तो है, लेकिन ये ऊपर ना पूरा का पूरा जब ये बिछ जाएंगे तो ये ग्रीन वाला पार्ट जो कि ओरिजिनल सी ग्रास है वो तो दिखेगा ही नहीं। कैसे वर्क करता है ये लो, आसपास ये सब छोड़ दो, ये क्या फॉर्मूले लिख रखे हैं क्या, ये सब बकवास है, सिर्फ ऊपर देखो, इसको देखो सर, ये जब एक बार बताना ये पूरा का पूरा ऊपर से जब कवर हो जाएगा इसकी तरह, तो ग्रीन वाला नीचे लेयर क्या ही दिखेगी बताओ।
ये देखो अब इसको कितना फीका करने लगा है ये, यहां देखो इसको कितना फीका करने लगा है ये। ईशा समझ में आ रहा है? कुणाल टिपिकल तो नहीं लग रहा? <clears throat> ओके, तो मैक्रो एल्गे ये फॉर्म करते हैं एक मैट स्ट्रक्चर, एक जाली, एक पूरा का पूरा कंबल टाइप बिछा लेना एपीफाइट्स का सी ग्रास लीव्स के ऊपर। अब इसकी वजह से क्या होता है, ये पानी क्लियर दिख रहा है श्रेया, या फिर थोड़ी सी टर्बिडिटी दिख रही है इस पानी के अंदर? दिख रही है ना? ये देखो अगले पॉइंट पे आओ, दिस इंक्रीजेस टर्बिडिटी। क्यों? हर जगह प्रदन्य जब ये रुई रुई जैसा स्ट्रक्चर फैल जाएगा तो ट्रांसपेरेंसी तो लॉस हो ही जाएगी। जब ये ट्रांसपेरेंसी लॉस होगी, हाँ बताओ बताओ, ये जो एपीफाइट है ना, समझ आ गया ना, ये जो एल्गे है ना, यही कलेक्ट होकर एपीफाइट बन जाते हैं सारे के सारे, माइक्रो और मैक्रो। देखो देखो देखो, macro algae they form unattached mats और एपीफाइट्स, यही फॉर्म करते हैं। कान चाहे यहां से पकड़ो चाहे वहां से पकड़ो, बात एक ही है। मतलब अगर आप इनके बिल्कुल माइक्रो लेवल में जाकर माइक्रोस्कोपिक व्यू अगर इनका लेना चाहते हो ना, तो आपको ये एल्गे की फॉर्म में ही दिखेंगे। ये मतलब कुल मिलाकर ईशा ये भी फाइटोप्लैंक्टन ही है एक तरीके से, ये कह लो, क्या दिक्कत है उसमें? हाँ बिल्कुल है, और कमेंसलिज्म इसके ऊपर भी है। वैसे तो यही है, सी ग्रास के ऊपर सपोर्ट चाहिए इनको, तभी तो ऊपर टिक गए। ये देखो ना, number of algae forms epiphyte, और वो एपीफाइट कमेंसलिज्म फॉर्म करता है सी ग्रास के साथ, ऐसे सिंपल। ये ये मुझे ये डायग्राम सबसे सही लग रहा है। ये ये देखो, जब ये बढ़ेगा तो एक बार बताना, ये पानी के आसपास श्रेया प्रदन्या धुंधलापन नहीं बढ़ेगा? जरा बताना जरा, मडीनेस नहीं बढ़ेगी? ये देखो, अब जब ये मडीनेस बढ़ेगी, ये पानी धुंधला हो गया, ये देखो कितना धुंधला हो गया, ये देखो कर दिया ना इसने। अब ये पता है पानी बिल्कुल क्लियर है प्रदन्या, पानी बिल्कुल क्लियर है, ये कॉटन लाइक स्ट्रक्चर हर जगह फैल गए हैं पूरे के पूरे एल्गे, माइक्रो वाले भी मैक्रो वाले भी, कुल मिलाकर एपीफाइट्स फैल गए। अब देखो सी ग्रास तो छुपी गई काइंड ऑफ। अब ये इतना ज्यादा फैल जाते हैं और न्यूट्रिएंट मिलता चला जा रहा है, न्यूट्रिएंट मिलता चला जा रहा है, मिलता चला जा रहा है, उसकी वजह से जो टर्बिडिटी है वो और इंक्रीज हो रही है। इसकी वजह से फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया सी ग्रासेस के अंदर रिड्यूस हो जाती है। अब जब फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस अगर कम हो गई तो सी ग्रास अपने लिए खाना बना पा रहे हैं क्या, बताओ? और, और एक सेकंड, एक सेकंड, हल्की फुल्की धूप अगर चलो पहुंच भी रही है तो सी ग्रास दिख कहां रहा है? वो तो छुप गया ना पूरा का पूरा नीचे। बताओ श्रेया।
अब उसकी धूप को तो कौन खाने के लिए बैठा हुआ है पूरी पूरी, मतलब धूप से जो न्यूट्रिशन बनाने को कौन बैठा है अब तो पूरा पूरा ये सारे एल्गे और एपीफाइट्स, है ना। अब क्या होता है, वो एल्गे, वो मैक्रो एल्गे जो कि बॉटम लेयर पे लोकेटेड है, मतलब वो नीचे, जैसे ऊपर से शुरू करा था इन्होंने कब्जा करना, जाते जाते नीचे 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 जाते रहे, इनको हम लोग कहते हैं बॉटम वाले मैक्रो एल्गे, इंग्लिश में कहते हैं बेंथिक एल्गे, बेंथिक मैक्रो एल्गे। मतलब कब्जा हमेशा ऊपर से होना शुरू हुआ था ना, ऊपर वाले पार्ट से, टॉप से, वो जाते जाते नीचे तक फैल गया। तो शुरू में जो एल्गे थे वो थे न्यूसेंस स्पीशीज, बाद में बेंथिक स्पीशीज। अब इनमें क्या होता है, दे हैव लो कार्बन और नाइट्रोजन कंटेंट। ऊपर वालों के पास क्योंकि ज्यादा होता है, उनको न्यूट्रिशन ज्यादा मिलता है, नीचे कम पहुँच रहा है, जिसकी वजह से ये नीचे वाले मैक्रो एल्गे ये डीकंपोज होने लग जाते हैं। जब ये डीकंपोज होंगे तो बैक्टीरियल एक्टिविटी ज्यादा फैल जाएगी पानी के अंदर, जिसकी वजह से जो सेडिमेंट होगा वो उधर का उधर ही तैरता हुआ रह जाएगा। यानी कि जो टर्बिडिटी है ना, जो वो मर रहे हैं, सड़ रहे हैं, सी ग्रासेस पूरी की पूरी तबाह हो रही है और इसका डीकंपोजिशन हो रहा है, तो टर्बिडिटी ऑलरेडी, सुनना ध्यान से, टर्बिडिटी ऑलरेडी एपीफाइट्स और मैक्रो एल्गे की वजह से थी, और नीचे से जो सी ग्रासेस का डीकंपोजिशन हुआ और इसके ऊपर जो भी बैक्टीरिया फीड करेंगे या इसको जो भी खाएँगे मरने के बाद इनके, उससे और ज्यादा टर्बिडिटी फैलेगी, क्योंकि जब भी किसी एनिमल के ऊपर कोई डिकम्पोजिशन कुछ भी होता है तो उसका जो लेफ्ट ओवर जो कोई भी चीज होती है वो इधर ही तैरती रह जाएगी ना, ये कोई धरती तो है नहीं कि उसके नीचे दफन हो जाएगी पूरी की पूरी, ये पानी में ही तैरती रह जाती है ये डीकम्पोज मटेरियल, जिसकी वजह से टर्बिडिटी टू एक्स लेवल पर इंक्रीज हो जाती है। पूरी कहानी समझ में आ रही है? ज्यादा अंग्रेजी तो नहीं हो रही है? बताओ बताओ। <clears throat> वो टर्बिडिटी बढ़ा देता है, क्यों? देखो ना, टर्बिडिटी सबसे पहले प्रदन्या इंक्रीज हो रही थी सिर्फ और सिर्फ एपीफाइट्स का कब्जा करना सी ग्रास लीव्स के ऊपर। श्रेया, नंबर वन टर्बिडिटी तो यही थी ना कुणाल, सबसे ज्यादा तो मडीनेस इसकी वजह से आ रहा था। अब क्या होता है, ये जो मैक्रो एल्गे होते हैं, देखना मैं ये कहना चाह रहा हूं, अभी क्लियर हो जाएगा एक मिनट में सब कुछ। ये देखना, ये एक सिंगल सी ग्रास बना रहा हूं बस, इसको ध्यान से देख लेना प्लीज एक ही बार में। ये एक सिंगल सी ग्रास बना रहा हूं बस, एक ही है। अब क्या हुआ, मैं ग्रे कलर से बना रहा हूं एपीफाइट। सबसे पहले ग्रे छोड़ो, ऑरेंज से बनाते हैं। सबसे पहले कब्जा होना शुरू हुआ यहां पर, ओके, वक्त आगे बीता और इनको मिल रहा है नाइट्रोजन और फॉस्फोरस, ये मल्टीप्लाई हुए और कब्जा, मल्टीप्लाई हुए और कब्जा, मल्टीप्लाई हुए और कब्जा, मल्टीप्लाई हुए और कब्जा, ये और, ये और, ये, ये, ये। अब क्या कर रहा हूं मैं, इस लेयर को, सी ग्रास अभी भी है, मैंने सी ग्रास देखो ग्रीन, ग्रीन कलर गायब नहीं करा, पीछे दिख रहा है, दिख रहा है ना। अब मैं इस लेयर को डिवाइड कर रहा हूं, ध्यान से देखना, इस लेयर को मैं डिवाइड कर रहा हूं। क्यों करा मैंने डिवाइड, इसको मिटाते एक मिनट के लिए। डिवाइड मैंने इसलिए करा, सिर्फ इस डायग्राम पे फोकस करना और किसी पे भी नहीं। यहां पर है न्यूसेंस मैक्रो एल्गे, जो टॉप पर जिन्होंने कब्जा करना शुरू करा था, सबसे बड़े गुंडे यही हैं। नीचे जो पहुंचे वो पहुंचे बॉटम वाले बेंथिक मैक्रो एल्गे। अब मुझे एक बात बताओ, ये सबसे पहला, सबसे पहला न्यूसेंस स्पीशीज मैक्रो एल्गे की यही थी ना नंबर वन। अगर मैं यहां पर इसको नंबर वन लिख दूं तो सिर्फ इसी को लगातार नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस जो मिलता चला गया, ये इसी की वजह से मल्टीप्लाई करता चला गया ना ये। तो नाइट्रोजन फॉस्फोरस में ऐसा कह सकता हूं कि ये जो मैंने लक्ष्मण रेखा बनाई है ब्लैक कलर से, ये जो मैंने ब्लैक कलर से लक्ष्मण रेखा बनाई है, सबसे ज्यादा नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस लगभग 75% टॉप की लेयर को मिल रहे हैं एंड बेंथिक वालों को सिर्फ 25% पहुंच रहा है नीचे तक। क्योंकि जब भी पानी के अंदर कोई भी नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस को गोली मारो, न्यूट्रिएंट जब भी फैल रहे तो ऊपर से ही तो गिरेंगे ना वो, तभी पानी के अंदर नीचे अंदर धीरे धीरे करके जाएंगे ना, तो नीचे वाली लेयर तक तो पहुंच ही नहीं रहे, ऊपर ही पहुंच रहे हैं ना। अब होता क्या है, इनको मल्टीप्लीकेशन के लिए वेट रहता है बेंथिक मैक्रो ऑर्गेनिजम्स को कि हमें नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस मिल जाए, लेकिन 75% तो सिर्फ ऊपर वाले मैक्रो, अ, मैक्रो एल्गे हैं, स्पीशीज जो हैं वो कंज्यूम कर रहे हैं। अब होता क्या इसकी वजह से, होता क्या इसकी वजह से, नीचे वाले, नीचे वाले मैक्रो एल्गे जिनके पास, आप इस लाइन के ऊपर आओ, they have low carbon and nitrogen content, मतलब इनकी जो भूख थी ना वो ज्यादा नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस की थी, ज्यादा न्यूट्रिएंट्स की थी, उतना खाना मिला नहीं जितना टॉप वालों को मिल रहा है, इसकी वजह से ये मर जाते हैं। इनकी जब मृत्यु हो गई, इनके ऊपर बैक्टीरिया फीड करेंगे, कुल मिलाकर पूरी की पूरी डेड बॉडी इनकी डिके होगी, जिसको हम लोग कहेंगे डीकंपोजिशन का प्रोसेस, जिसकी वजह से जब ये डिके होंगे तो इन बेंथिक मैक्रो एल्गे की बॉडी पानी के अंदर उसके जो टुकड़े होंगे या कुछ भी होंगे वो पार्टिकल्स फ्लो करेंगे। अब जिस जगह पर ये फ्लो कर रहे हैं, हम वहां पर एक चीज भूल ही नहीं सकते कि यहां पर तो पानी है भाई साहब, अब जब ये ये देख रहे हो, ये जो मैंने बनाए हैं पार्टिकल्स पिंक कलर से, ये सारे के सारे अब ये जो पार्टिकल्स हैं, ये जो फ्लो कर रहे हैं यहां पर जाके, क्या मैं कह सकता हूं कि अभी तक ये पानी बिल्कुल ऐसा क्लियर था ये इधर, लेकिन इस डीकंपोजिशन के बाद ये जो पिंक कलर का जो इसमें लिटर आ गया है, जो डेड बॉडीज हैं बेंथिक मैक्रोएल्गे की, इसकी वजह से जो पानी के अंदर डस्टीनेस है या मडीनेस है या क्लाउडीनेस है, टर्बिडिटी है, वो बढ़ जाएगी और बढ़ जाएगी। बताओ समझ में आया? इसका इसका एक एक एग्जांपल दे देता हूं प्रधन्या। यूपी में, बनारस में गंगा घाट के किनारे गंगा इतनी गंदी क्यों रहने लगी है? क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट डेड बॉडीज को वहां पर फ्लोट कर देते हैं, बहा देते हैं। अब क्या मैं ये कह सकता हूं कि वो जो पानी गंगा का दिख रहा है गंदा होता हुआ, इतने सालों में जो गंदा हो गया है, और मैं उसको एक क्रिस्टल क्लियर प्लास्टिक की बॉटल में, कोका कोला या थम्स अप की बॉटल में या ग्लास में जब मैं उसको ले रहा हूं, तो क्या मैं कह सकता हूं वो जो पार्टिकल सस्पेंडेड होते हुए घूम रहे हैं वो डीकम्पोज्ड डेड बॉडीज के पार्टिकल्स हैं? बताओ। और उसी की वजह से गंगा के नीचे अगर मैं आंखें खोल के बैठ जाऊं तो मुझे कुछ नहीं दिखेगा, it is a muddy water, उसकी क्योंकि टर्बिडिटी बढ़ गई है जितनी कुछ सालों में पहले नहीं थी। बताओ। एंड दिल्ली की छोटी गंगा तो जानते ही होगे मयूर, यमुना है ना, पूरा गटर नहीं बन गया बताओ, है कि नहीं? अब ये चीज समझ में आई? बताओ टर्बिडिटी कैसे बढ़ जाती है। अब क्या होगा, सी ग्रासेस की तो लंका लग गई, फोटोसिंथेसिस हो नहीं पा रहा था, टर्बिडिटी की वजह से रुकावट थी, ये टर्बिडिटी डबल टर्बिडिटी में कन्वर्ट हो गई। अब तो भूल ही जाओ फोटोसिंथेसिस को। तो एक्चुअली ध्यान से सुनना, एक्चुअली मैक्रो एल्गे ने और एपीफाइटिक ऑर्गेनिजम्स ने कुछ भी नहीं करा सी ग्रास के साथ, उसके ऊपर अटैक नहीं करा है, लेकिन क्योंकि सी ग्रास को किसी ने न्यूट्रिशन मिलने ही नहीं दिया, उनके मुंह पे ये लोग पिलो पिलो रखकर बैठ गए, तो उसकी वजह से उसका दम घुट जाता है और वो डिके कर जाती है सी ग्रास। और नीचे से जो एल्गे थे, ये एल्गल फ्यूल्स भी डिके कर ही रहे हैं। अब मुझे वो बताओ, ये डबल डिकम्पोजिशन स्टार्ट नहीं हो गई डबल टर्बिडिटी के साथ और ज्यादा, और टर्बिडिटी अब ट्रिपल हो जाएगी, ये सी ग्रासेस भी मर गए, सड़ गए, अब तो ये भी सड़ गए। अभी तो सिर्फ बेंथिक मैक्रो एल्गे सड़े थे, अब तो सिर्फ सी, अब तो सी ग्रासेस भी सड़ जाएंगे। तो ये जो अंदर ये जो पार्टिकल्स घूमेंगे पानी के अंदर, ये और घूमेंगे कि नहीं घूमेंगे बताओ?
है ना। अब क्या होगा, एक टाइम के बाद ऊपर कौन बचा था? बेंथिक मर गए, उनका डिकम्पोजिशन हो गया, सी ग्रासेस मर गई, अब कौन बचेगा? पूरे समुद्र पे राज किसका? अब नाम छोड़ो, नाम छोड़ो, न्यूसेंस छोड़ो, एल्गे का ना, एल्गे का। तो अब लास्ट लाइन देखना एक बार के लिए इसकी, algae starts to dominate sea grass. कह कुछ नहीं रहे, अटैक नहीं कर रहे हैं, अटैक नहीं कर रहे हैं, उनसे न्यूट्रिशन नहीं ले रहे हैं, चोरी चकारी नहीं कर रहे हैं, यहां पर कुछ आकर डायरेक्ट हार्म नहीं कर रहे हैं, बस उनके मुंह पे पिलो रखकर बैठ जाते हैं, जिसकी वजह से सी ग्रासेस को खाना मिल नहीं पा रहा, ऑक्सीजन मिल नहीं पा रहा। आप किसी के मुंह पे पिलो रख के श्रेया बैठ जाओगे तो दम नहीं उठ जाएगा उसका, है ना। खुश हो रही है श्रेया, इमेजिन कर रही है किसके मुंह पे करूंगा आज ऐसा। <laughs> ठीक है, इसको कहते हैं एल्गल ब्लूम। एल्गल ब्लूम का मतलब क्या होता है? उस जगह पर सिर्फ और सिर्फ एल्गे का कब्जा हो जाना। इसलिए पंजाब में आसपास या कहीं पर भी हम जाते हैं कुणाल, एमपी में, अपने भिंड में ही देख लो कुणाल, इतने सारे जितने तालाब हैं उसके ऊपर जो काई जम जाती है ना ग्रीन कलर की, पूरी की पूरी, जिसके ऊपर कमल खिलता है फिर बाद में, या कुछ कुछ पत्तियां खिल रही खिल रही होती हैं, वो ये वो इसी प्रोसेस की वजह से होता है, भूलना मत उसको, एल्गल ब्लूम। हाँ होता है, साइंटिफिक सॉल्यूशन होते हैं, वो हम आगे वाले चैप्टर्स में जानेंगे और उसमें भी करवाऊंगा। अच्छी बात है कुणाल ने पॉइंट रेज करा कि सॉल्यूशन होता है। साइंस के साथ साथ श्रेया आपको पता होगा जीएस पेपर थ्री में मेरे साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी है, तो मैं आ, मयूर उस दिन बुक की फोटो भेज रहा था मैं आपको, रवि पी अग्रहारी की बुक, तो नैनो टेक्नोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी की मदद से ये काम करा जा सकता है। अब कैसे करा जा सकता है वो मैं बताऊंगा, अभी वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज है, अभी समझ में नहीं आएगी। Eutrophication, it eventually leads to anoxic conditions. Anoxic मतलब क्या? Where there will there be oxygen और नॉट? नॉट. और मैं अगर एक बार के लिए अगर आपको दिखा दूं, अगर आप जानना ही चाहते हो तो, एनॉक्सिक का मतलब होता है great deficiency in oxygen, great. मुझे अब मुझे ये बता दो सोच समझ के प्लीज, ये सब कुछ हुआ जो यहां पर, ये ऑक्सीजन कैसे खत्म हो गया भाई साहब? ऑक्सीजन की तो दूर दूर तक चर्चा ही नहीं हो रही थी, पानी के अंदर ऑक्सीजन कैसे खत्म हो गया भाई? स्पीशीज ही तो मरे हैं ऐसे तो। एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, ऐसे एक सेकंड, अरे ऐसे तो मछलियां भी मर जाती हैं, क्रोकोडाइल भी मर जाता है, शार्क भी मर जाती है बहुत सारे पानी के अंदर, किसी तालाब के अंदर कुछ फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन, बहुत कुछ होता है, सब मर जाते हैं, लेकिन वो तालाब, लेक, पॉन्ड, नदियां, ओशन, सी, सब कुछ तो चलता रहता है। या यूट्रोफिकेशन की वजह से ऑक्सीजन कैसे खत्म हो गया एकदम से? घास ही तो मरी है बस, और क्या हो गया?
वो तो ठीक है, रेस्पिरेशन नहीं रे, रेस्पिरेशन नहीं, फोटोसिंथेसिस। ईशा बताऊं अभी तुम्हें, कलेक्टर नहीं बनना है इनको। <laughs> वही तो। Eutrophication eventually leads to anoxic conditions for the seagrass and organisms around. And Shreya इसको जरूर लिख लेना ईशा, सब लोग। ग्रेट क्या पढ़ा हमने इसके बारे में? Great deficiency of oxygen, oxygen, हाँ ऑक्सीजन लेस कंडीशंस भी लिख सकते हो बिल्कुल। और ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस था यूट्रोफिकेशन, हमने क्या सीखा इसका मतलब हमेशा जहां पर यूट्रोफिकेशन है इसके लिए कौन सा जीव जंतु रिस्पॉन्सिबल है, उसका नाम बताना पहले उस भाई साहब का, एल्गे। और एल्गे कम होगा कि ज्यादा होगा? ज्यादा। और ज्यादा को हम लोग क्या कहेंगे इसके अंदर? ब्लूम, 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 ब्लूम नहीं, एक बार ब्लूम बस, ठीक है। एंड श्रेया बूम मत लिखाना इसे, कहीं लिखा हो एल्गम बू, algae, algal bloom, boom, only bloom. Okay Pradanya समझ में आया? कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं लगा है? तो दोस्तों इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.